Veterinary के दो Emergency injection बहुत इस तरह जो वेटरनरी ने बार बार इस तरह कमेंट्स भी कर रहे थे किस तरह से कौन से इंजेक्शन हैं जो कि ऐसे दो इंजेक्शन कौन से हैं जो कि क्रिटिकल स्टेज में भी हमारे पास एनी टाइम रहने चाहिए। और वैसे मैं बताऊंगा कि ये दो इंजेक्शन हैं वह यदि पशुपालक भी अपने पास रख सकता है, ताकि यदि कई बार पशु में क्रिटिकल स्टेज यदि पशु में हो जाए तो उस स्थिति में यदि आप अपने वेटरनरियन को बुलाएं तो आप उस स्थिति में उनको देख करके उन पशुओं में उनका इलाज करवा सकते हैं। कौन से ऐसे दो इंजेक्शन हैं, उनकी कितनी डोज देनी चाहिए और किस तरह की दिक्कत हो जाए तो आप उन इंजेक्शनों का उपयोग अपने पशु में करवाना चाहिए ताकि आप अपने पशुओं को जल्दी रिकवरी ले सकें। आज की वीडियो के अंदर आपको मैं पूरी डिटेल से बताऊंगा। वीडियो ज़रूर लंबी हो सकती है लेकिन स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। देखो, मैं दो साल्ट के बारे में बता रहा हूँ कि कौन से इस तरह के साल्ट आ रहे हैं। इंजेक्शन आप ट्रेड नाम से और भी आते हैं, लेकिन उस साल्ट के यदि आपके पास यदि इंजेक्शन रहेंगे तो आप उस तरह की क्रिटिकल स्टेज में पशु को बचा सकते हैं। देखो, सबसे ज़्यादा क्रिटिकल स्टेज क्या होती है कि उस स्थिति में पशुओं को उन इंजेक्शन की जरूरत पड़ती है। देखो, कई बार इस तरह की क्रिटिकल स्टेज होती है कि यदि आपके पशु में कोई इस तरह की शरीर में पॉइजन हो गया या पॉइजनिंग की शिकायत हो गई या किसी तरह से पशु में इस तरह की दिक्कतें हो गई जिसकी वजह से उस इंजेक्शनों के बिना पशु का इलाज होना असंभव है। कहने का मतलब है कि उस स्थिति में यदि वह इंजेक्शन यदि लगाएंगे तभी आप अपने पशु को रिकवरी ले सकते हैं। जिस तरह से यदि आपका पशु कोमा में चला गया, कोमा का मतलब है कि यदि आपका पशु एकदम बेसुध हालत में हो गया एकदम, और उस स्थिति में पशु का जो ब्लड का सर्कुलेशन है वह एकदम डाउन चला गया, एकदम डाउन हो गया, तो वहाँ पर आपको उस तरह के इंजेक्शन की ज़रूरत होती है ताकि पशु में ब्लड को सर्कुलेशन को थोड़ा हाई करके और पशु को जल्दी रिकवरी ले सके। फिर आप एक्स्ट्रा जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट है वह पशु में करा सकते हैं। तो वह भी क्रिटिकल स्टेज होती है। कई बार यदि फील्ड में जाते हैं इस तरह के केस देखने को मिलते हैं। यदि आपके पास वह इंजेक्शन नहीं होता है तो आप पशुओं को रिकवरी नहीं ले पाते हैं। तो कई बार इंजेक्शनों के अभाव की वजह से कई बार जो पशुपालक आपको बुलाते हैं वेटरनरियन को, वह इंजेक्शन यदि आपके पास उपलब्ध नहीं हो पाता है तो उस स्थिति में कई बार पशु की जान भी चली जाती है। तो यदि जब भी यदि आपके पशु में इस तरह की यदि दिक्कत है, यदि कोई भी वेटरनरियन है उनके पास उस स्थिति में डायग्नोसिस कर लिया और इंजेक्शन नहीं है, तो आप जल्दी से जल्दी आप उन इंजेक्शनों को मंगवाएं, आप या आप लाएँ या आप पशुपालक से मंगवाएं और उस ट्रीटमेंट पशुओं का करें। देखो, यदि आपका पशु कोई भी यदि जहरीला पदार्थ खा लिया, कीटनाशक दवा खा ली, ये बहुत ही क्रिटिकल स्टेज होती है। यदि कोई भी कीटनाशक दवा खा ले, जहरीला पदार्थ खा ले, जिसकी वजह से कई बार पशुओं में पॉइजन की शिकायत हो जाती है। पॉइजन एक ऐसा होता है, उस स्थिति में यदि आप इंजेक्शन सही समय पर यदि उस पशु को नहीं लगा पाते हैं तो वहाँ पर पशु की जान चली जाती है। तो कोई भी जहरीला कीटनाशक दवा है या वो दिक्कत हो गई है या किसी कारणवश यदि आपके पशु ने कुछ इस तरह की दिक्कतें यदि पशु में हो गई तो आप उस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। देखो इस तरह के इंजेक्शन में आपको फर्स्ट इंजेक्शन बता रहा हूँ, वह इंजेक्शन है एट्रोपिन सल्फेट। देखो ये एट्रोपाइन सल्फेट एक ऐसा इंजेक्शन है जो कि आपको मरते हुए पशु को बचाने वाला इंजेक्शन है। ये इंजेक्शन सभी जो वेटरनरी हैं उनके पास ही इंजेक्शन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये इंजेक्शन कई तरह की दिक्कतें हैं पशुओं में, उसको ये कंट्रोल करता है। तो एट्रोपाइन सल्फेट यदि इंजेक्शन रहेगा तो पशु में बेटर रिजल्ट मिलेगा। जिस तरह से यदि पशु बहुत ज़्यादा यदि लार बाहर फेंक रहा है तो आप इस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। जो दवा यदि कीटनाशक दवा या कोई भी जहरीला पदार्थ खा लिया तो आप इस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। इसी के साथ साथ यदि पशु में जिस प्रकार से इस तरह का डायरिया हो गया, पॉइजनिंग या इन्फेक्टेड डायरिया हो गया पशु में, तो डायरिया के अंदर आप इस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। इस इंजेक्शन की डोज एक एम एल पर बीस के जी बॉडी वेट इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस इंजेक्शन लगाया जाता है। ये इंजेक्शन यदि आप ड्रिप में लगाते हैं, जिस प्रकार से आर एल है, इस तरह की दिक्कत में यदि आर एल चढ़ाई जाती है, डेक्सट्रोज दिया जाता है, तो वहाँ पर उसमें डाल करके ये इंजेक्शन लगाएं तो बेटर रिजल्ट पशु में देखने को मिलता है। कहने का मतलब है कि इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस ये इंजेक्शन चाहे आपकी भेड़ बकरियाँ छोटी हो या बड़े पशु हो, सभी में इंजेक्शन लगाया जाता है। और इस इंजेक्शन के बारे में यदि आपको पूरी जानकारी लेनी है तो एट्रोपिन सल्फेट के बारे में मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है। वेट इंजेक्शन आप प्ले लिस्ट में जाएं, वेट इंजेक्शन में जाएं, वहाँ पर आप एट्रोपिन सल्फेट के बारे में पूरी डिटेल से मिल जाएगी। इंजेक्शन प्रेग्नेंट है, सभी तरह के पशुओं के लिए आप ये इंजेक्शन लगा सकते हैं। अब सेकंड जो इंजेक्शन आता है, हालांकि इसके और भी बहुत काम है, वो आप वीडियो जाकर के देख सकते हैं, वरना बहुत लंबी वीडियो बन सकती है। अब सेकेंडरी इंजेक्शन ये है कि यदि आपका पशु यदि क्रिटिकल स्टेज में चला गया या कुछ इस तरह की यदि दिक्कत हो गई या कई बार यदि पशु में कुछ इन्फेक्शन हो गया या कुछ इस तरह का रिएक्शन हो गया, कोई भी दवा यदि आप दे रहे हैं उस स्थिति में यदि पशु को रिएक्शन हो गया तो रिएक्शन की वजह से भी किसी भी तरह का एलर्जिक रिएक्शन हो, मेडिसिन रिएक्शन हो या कोई इस तरह का यदि आपके पशु ने कीट पतंगा काट लिया जिसकी वजह से रिएक्शन हो गया है, तो उस स्थिति में भी पशु की जान जा सकती है। यदि उस स्थिति में यदि आपके पास यदि इंजेक्शन नहीं रहेंगे तो आप उन पशुओं को नहीं बचा सकते। साथ साथ में कई बार देखा होगा कि पशु का टेम्परेचर बहुत डाउन चला जाता है, कोमा में चला जाता है, पशु बेहोशी हालत में चला जाता है, लंबी लंबी सांस लेना स्टार्ट कर देता है, अफारा आ जाता है, आंखों की यदि पुतली है वह भी आपके जैसे आप लगाते हैं तो फड़फड़ाती नहीं है, इस तरह से हो जाता है कि वो पशु जाने वाला है। तो उसमें ब्लड को सर्कुलेशन को हाई करने के लिए उस स्थिति में वह इंजेक्शन होना जरूरी है। तो इस स्थिति में आपको कॉर्टिकोस्टेरॉइड इंजेक्शन यानी लाइफ सेविंग ड्रग्स आती है, उनमें से कोई सा भी इंजेक्शन, आप कॉर्टिकोस्टेरॉइड में कौन सा इंजेक्शन आप रख सकते हैं, कौन से साल्ट का, तो आप डेक्सामेथासोन भी अपने पास रख सकते हैं, जिस तरह से डेक्सामेथासोन आता है वह भी रख सकते हैं, प्रीडनिसोलोन आता है वह भी आप रख सकते हैं, या इसी तरह से आइसोफ्लूपेरिडोन इंजेक्शन आता है वह भी रख सकते हैं। यानी इन तीनों में से या तो आप तीनों रख सकते हैं या तीनों में से कोई आप एक इंजेक्शन अपने बैग में रहना चाहिए, ज़रूर रहना चाहिए, क्योंकि इस तरह का ये इंजेक्शन कॉर्टिकोस्टेरॉइड इंजेक्शन है, ये इंजेक्शन आएंगे। रही बात जो डेक्सामेथासोन इंजेक्शन और Prednisolone injection, ये इंजेक्शन प्रेग्नेंट पशु हैं उनमें आप नहीं लगा सकते। तो डेक्सामेथासोन इंजेक्शन यदि कोमा में पशु चला गया तो ये इंजेक्शन लगा करके पशु इंट्रावेनस ये इंजेक्शन दिया जाता है और पशु को रिकवरी ली जाती है। लेकिन ये प्रेग्नेंट पशु है उस स्थिति में नहीं लगाया जाता। तो प्रेग्नेंट पशु में आप आइसोफ्लूपेरिडोन इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। तो ये इंजेक्शन जिस प्रकार से आइसोफ्लूपेरिडोन ये इंट्रामस्कुलर लगता है, प्रेडनिसोलोन आता है वह भी इंट्रामस्कुलर लगता है, लेकिन प्रेडनिसोलोन प्रेग्नेंट पशु के लिए सेफ नहीं है, सिर्फ आइसोफ्लूपेरिडोन इंजेक्शन है वह प्रेग्नेंट पशु के लिए सेफ है। ये इंजेक्शन क्या है कि तीनों यदि आपके पशु में जिस प्रकार से कोई भी रिएक्शन हो गया, कोई भी दिक्कत हो गई, मेडिसिन की रिएक्शन हो गया, टेम्परेचर डाउन चला गया पशु में, या कोई इस तरह की दिक्कतें हो गई, कीट पतंगे पशु ने काट लिया, कोई जहरीला जानवर जिस प्रकार से कोई भी है, सांप सर्प कुछ भी काट ले, तो उस स्थिति में ये इंजेक्शन लगाए जाते हैं ताकि पशु को या कोई भी स्किन डिजीज़ या कोई इस तरह का पशु में जोड़ों में दर्द, सूजन, चलने में, यानी कोई भी इस तरह की क्रिटिकल स्टेज हो जाती है तो इन कॉर्टिकोस्टेरॉइड इंजेक्शन का लगाया जाता है। या जिस प्रकार से स्किन डिजीज़, स्किन इन्फेक्शन हो जाता है तो उस स्थिति में पशु को जल्दी रिकवरी लेने के लिए अदर जो ट्रीटमेंट कर रहे हैं उन इंजेक्शनों के साथ ये इंजेक्शन लगाए जाते हैं। तो ये इंजेक्शन होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन इंजेक्शनों की डोज बड़े पशुओं में पाँच एम एल इंट्रामस्कुलर, या जिनका बॉडी वेट ज़्यादा है तो वहाँ पर आप दस एम एल भी लगा सकते हैं, छोटे हैं तो एक से दो एम एल। लेकिन इनमें से कोई एक भी इंजेक्शन यदि आपके पास रहेगा तो उस स्थिति में आप अपने पशुओं को जल्दी रिकवरी ला सकते हैं। या तीनों इंजेक्शन भी आप नहीं रखें तो कम से कम एक तो आप आइसोफ्लूड और एक Dexona injection any time medicine kit के अंदर उपलब्ध होना चाहिए। प्रेग्नेंट है तो आप आइसोफ्लूड ले सकते हैं, नहीं है तो आप Dexona injection का उपयोग कर सकते हैं। अब आप अच्छी तरह से समझ गए हो कि इस तरह की स्थिति में ये इंजेक्शन लगाए जाते हैं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कई बार जब फील्ड में ये इंजेक्शन नहीं मिलते हैं तो पशुओं का इलाज भी नहीं हो पाता है। देखो इनके बारे में सभी इंजेक्शन के बारे में डेक्सोना, प्रेडनिसोलोन, आइसोफ्लूड, इन सभी के बारे में अपने वेट इंजेक्शन प्लेलिस्ट में जाएं, वहाँ पर डिटेल से वीडियो बनी हुई है, वहाँ पर आप जाकर के देख सकते हैं और भी डिटेल से जानकारी लेनी है तो वीडियो जितना हो सकता है वेटरनरी उनके साथ शेयर करें, पशुपालकों के साथ इसी तरह से वीडियो देखते रहिए। थैंक्स, धन्यवाद।